नमस्कार साथियों, मैं हूं अनिल यादव और आपके साथ हाजिर हैं एक नए और बहुत महत्वपूर्ण मुद्दे पर चर्चा करने के लिए। फ्रेंड्स, आज इस वीडियो में बात करेंगे 10 बड़े ऐलान के बारे में। दो पार्टियों द्वारा यह पत्र जारी किया जाता है जिसमें sankalp patra और nyay patra में गरीब परिवारों के लिए क्या दिया गया है, आज इस वीडियो में पूरे डिटेल के साथ समझने वाले हैं। यानी गरीब परिवारों को बड़ा तोहफा देने की बात कही जा रही है जो कि nyay patra और sankalp patra में, तो पूरे डिटेल के साथ समझेंगे कौन किस पर भारी, यानी बीजेपी वर्सेस कांग्रेस। तो यहाँ पे गरीबों को क्या मिला है इस पर भी हम चर्चा करेंगे। वीडियो के अंत तक बने रहिएगा। चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। इसके अलावा आपके मन में कोई प्रश्न है तो कमेंट जरूर करिएगा। वीडियो को लास्ट तक बने रहेंगे तो सारी जानकारी आपको यहाँ पे मिलने वाली है। बात करेंगे भाजपा का sankalp patra और कांग्रेस का nyay patra, दोनों में क्या बात है खास जिसमें आज हम चर्चा करेंगे। तो सबसे पहले आपसे रिक्वेस्ट है वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। यहाँ पे अगर बात की जाए तो लोकसभा चुनाव से पहले सभी दल अपना चुनावी घोषणा पत्र लेकर आ रहे हैं। इसमें भाजपा ने अपना घोषणा पत्र जारी कर दिया है, वहीं कांग्रेस ने भी हाल ही में घोषणा पत्र रिलीज किया। भाजपा ने इसे sankalp patra और कांग्रेस ने इसे nyay patra नाम दिया है। जानेंगे आज दोनों दलों से गरीब परिवारों को क्या दिया गया है, खास बातें, गरीब परिवारों को क्या मिलेगा, इन परिवारों को सरकार की तरफ से अभी तक क्या दिया गया है, अब दो पार्टियां सरकार नहीं बनती हैं तो क्या देंगी, इस पर हम चर्चा करेंगे। सबसे पहले अगर बात की जाए तो भाजपा ने रविवार को लोकसभा चुनाव 2024 के लिए अपना घोषणा पत्र जारी किया। इस पार्टी ने sankalp patra का नाम दिया। पीएम नरेंद्र मोदी, बीजेपी अध्यक्ष जेपी नड्डा, गृह मंत्री अमित शाह, रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह समेत पार्टी के कई बड़े मंत्री और नेताओं की मौजूदगी में पार्टी ने घोषणा पत्र जारी किया। देश की जनता के लिए पार्टी का बड़ा ऐलान। अब ऐलान क्या है इसकी बात करते हैं। तो यहाँ पर अगर मैं बात करूँ जो यहाँ पर भाजपा के द्वारा ऐलान किए गए हैं, खास पत, बात जो संकल्प पत्र में कही गई है वो है बिजली फ्री, यानी सूर्य घर योजना के माध्यम से 300 यूनिट आपको बिजली फ्री दी जाएगी। पाँच साल तक मुफ्त राशन की व्यवस्था करेगी सरकार, जो कि यह योजना लगातार 2028 तक जारी रहेगी। तीन करोड़ नए पक्के मकान बनाए जाएंगे, जैसा कि दो करोड़ पक्के मकान बनाए गए हैं अभी तक पार्टी ने ये बात कही है। अब तीन करोड़ नए पक्के मकान और बनाए जाएंगे। वहीं मुद्रा योजना की बात की जाए तो यहाँ पर 10 लाख से बढ़ाकर इसको 20 लाख कर दिया गया है। अगर आप लोन लेना चाहते हैं और इस दौरान अगर कोई बिजनेस करना चाहते हैं और बिजनेस के लिए आपको पैसे की ज़रूरत है तो आप मुद्रा लोन योजना का इस्तेमाल कर सकते हैं, जो कि इसको डबल कर दिया गया है। अब 10 लाख से इसको 20 लाख कर दिया गया है। वहीं संकल्प पत्र में यह भी बात कही गई है, आयुष्मान भारत योजना के माध्यम से अब 70 वर्ष से अधिक आयु के सभी बुजुर्गों को शामिल किया जाएगा। साथ ही ट्रांसजेंडर वर्ग को भी इस योजना के दायरे में लाया जाएगा। यहाँ पर अभी तक आयुष्मान भारत कार्ड के माध्यम से गरीब परिवारों को 5 लाख रुपए तक का मुफ्त इलाज सरकार दे रही थी। इसी कंडीशन में अगर अब भाजपा की सरकार बनती है तो यहाँ पर 70 साल के जितने भी बुजुर्ग हैं सभी को यहाँ पर आयुष्मान भारत कार्ड से जोड़ा जाएगा।
वहीं दिव्यांगजनों को पीएम आवास योजना को प्राथमिकता दी जाएगी, यानी अगर आपके पास घर नहीं है, आप दिव्यांग हैं, तो सबसे पहले आपको ही इस योजना का लाभ मिलेगा, जैसा कि यहाँ पे sankalp patra में ये बात कही गई है। वहीं बात करेंगे आगे, तीन करोड़ लखपति दीदी बनाने की गारंटी है। यहाँ पर दो करोड़ लखपति दीदी बनाया जा चुका है। अब तीन करोड़ महिलाओं को लखपति बनाने की बात कही जा रही है sankalp patra में। वहीं उज्ज्वला योजना, पीएम सूर्य घर योजना, बिजली योजना, वहीं पीएम किसान सम्मान निधि, जन औषधि केंद्र जैसी प्रमुख योजनाएं जारी रहेंगी। तो ये खास बात है जो गरीब परिवारों के लिए शुरू की गई हैं। वैसे बहुत सारे ऐलान हैं जो कि अभी आगे हम कांग्रेस के बारे में बात कर लेते हैं, उसके बाद आगे हम चर्चा करते हैं। तो सबसे पहले अगर ये आप ये दिखा जाए तो कांग्रेस, इससे पहले कांग्रेस ने nyay patra के नाम से पाँच अप्रैल को अपना ghoshna patra जारी किया था। भाजपा ने अपने ghoshna patra में पुरानी योजनाओं को जारी रखने की बात कही थी, इसका दायरा बढ़ाने की बात की, दो हज़ार सैंतालीस तक विकसित भारत बनाने समेत कई बड़े वादे किए हैं। वहीं कांग्रेस ने अपने nyay patra में सामाजिक न्याय के साथ साथ युवाओं, महिलाओं, किसानों को केंद्र में रखकर कई बड़े वादे किए हैं। आइए समझते हैं भाजपा और अब कांग्रेस के बारे में। भाजपा के बारे में हमने यहाँ पर डाटा पूरा देख लिया है। अब हम चलते हैं कांग्रेस के बारे में, यानी कांग्रेस के nyay patra में क्या बात कही गई है। तो कांग्रेस ने अड़तालीस पन्नों का अपना nyay patra घोषणा जारी कर दिया है। नाम दिया है nyay patra. नौकरी देने, किसानों को कर्ज माफी, खाली पदों पर जो कि रिक्त पद हैं जो उन्हें भरने के लिए सरकारी नौकरी, वहीं महिलाओं को भत्ता देने, एमएसपी की गारंटी देने जैसे तमाम वादे कांग्रेस पहले से करती आई है। लेकिन इस बार कांग्रेस के ghoshna patra में संवैधानिक न्याय का पन्ना भी जोड़ दिया गया है। पांच न्याय में जिम्मेदारी न्याय, किसान न्याय, नारी न्याय, श्रमिक न्याय, युवा न्याय पर आधारित है। वहीं अगर बात की जाए तो यहाँ पर इस ghoshna patra में, कांग्रेस के ghoshna patra में तीन शक्तिशाली शब्दों को भी शामिल किया गया है, काम, धन, कल्याण। कांग्रेस के nyay patra में पांच न्याय, पांच न्याय के पांच स्तंभों को ध्यान केंद्रित किया गया है। इसमें युवा न्याय, नारी न्याय, किसान न्याय, श्रमिक न्याय, जिम्मेदारी न्याय, हिस्सेदारी न्याय। वहीं आपका बात की जाए तो गरीब परिवारों को सरकारी योजनाओं से भी जोड़ा जाएगा। इसी कड़ी में अगर बात की जाए तो यहाँ पर महालक्ष्मी योजना शुरू करने का वादा किया गया है, जिसके तहत प्रत्येक गरीब परिवार को बिना शर्त के एक लाख रुपए तक यहाँ पर प्रोवाइड कराएगी यहाँ पर कांग्रेस पार्टी अगर सरकार बनती है तो। वहीं आगे बात की जाए तो गारंटी के इस सीजन में कांग्रेस ने अपने ghoshna patra में पाँच न्याय, पच्चीस गारंटी, तीन सौ वादे पूरे किए हैं। कांग्रेस के ghoshna patra में इक्कीसवें पन्ने में असली खबर शुरू होती है, जहां नाम आता है संवैधानिक न्याय, जहां संविधान की प्रस्तावना के रूप को सामने रखकर कांग्रेस सांसद, चुनाव आयोग, जांच एजेंसी, अदालत, मीडिया, चुनावी लोकतंत्र समेत हर उस जगह बदलाव की बात की कही जा रही है। वहीं आगे बात की जाए तो यहाँ पर नौकरी की परीक्षाओं में पेपर लीक के मामले को निपटारा करने के लिए फास्ट ट्रैक अदालतों के गठन, पीड़ितों को आर्थिक मुआवजा देने की वादा किया गया है। साथ ही केंद्र सरकार के विभिन्न स्तरों पर स्वीकृत 30 लाख रिक्त पदों को भरे जाएंगे। यानी अब बेरोजगारों को यहाँ पे रोजगार देगी अगर कांग्रेस की पार्टी जो कि सरकार बनती है। वहीं राष्ट्रीय न्यूनतम चार सौ रुपये प्रतिदिन गारंटी दी जा रही है। यहाँ पर दिहाड़ी मजदूरी, नरेगा में आप काम कर रहे हैं या आप मजदूर हैं तो ऐसे सभी मजदूरों को यहाँ पर चार सौ रुपये प्रतिदिन की गारंटी देती है कांग्रेस पार्टी। तो ये सारे बड़े वादे यहाँ पर किए गए हैं। आशा करते हैं सारी चीज़ें आपको समझ में आ गई होंगी। इसके अलावा आपके मन में कोई प्रश्न आए तो कमेंट जरूर करिएगा। वीडियो यहीं समाप्त करते हैं। नमस्कार।